नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। बिहार में एनडीए गठबंधन में दो दल खासकर आमने सामने रहते हैं। हम बात करें भाजपा की और जेडीयू की, तो दोनों दल कई ऐसे मुद्दे पर आमने सामने रहे हैं, चाहे वो कृषि कानून हो, धारा 370 हो या मुस्लिम लॉ हो। इन तमाम खबरों को लेकर वो दोनों लोग आमने सामने रहे हैं। कहीं ना कहीं कृषि कानून को लेकर एक तरफ से नीतीश कुमार भाजपा का समर्थन कर रहे थे, वहीं नीतीश कुमार के कई नेता, अगर माने तो केसी त्यागी ने खुले तौर पे उसमें संशोधन की बात कह दी थी और कह दिया था कि कृषि कानून को लेकर किसानों की जो समस्याएं हैं उसको सुना जाना चाहिए। आपको बता दें कि बिहार में कई ऐसे मामले आए हैं जिसमें ये दोनों लोग आमने सामने रहे हैं। आपको बता दें, इस शादी को बेमेल शादी भी विपक्ष के तरफ से कहा जाता है और कहा जाता है कि नीतीश कुमार और भाजपा का जो गठबंधन हुआ है ये बेमेल शादी है। अब इस मामले को लेकर आसाम से एक मामला चला और उत्तर प्रदेश में आकर अटक गया। आपको बता दें कि यह मामला क्या है। यह मामला है जनसंख्या नियंत्रण बिल। इस कानून को लेकर उत्तर प्रदेश की सरकार ने कई योजनाएं लाई हैं, कई तरह के संशोधन किए हैं और जिसमें बताया गया है कि दो से ज़्यादा बच्चे वाले लोग चुनाव नहीं लड़ेंगे, साथ ही कई अन्य सरकारी सुविधाओं से वह वंचित रह जाएंगे। इस मामले को लेकर नीतीश कुमार ने खुले तौर पे कह दिया कि जिन्हें लागू करना है वो करे, बिहार में इस कानून की कोई ज़रूरत नहीं है। यानी उन्होंने सीधे तौर पे कह दिया है अब कि बिहार में ये लागू नहीं होगा, बिहार में जन जागरूकता लाई जाएगी, महिलाओं में शिक्षा बढ़ाया जाएगा, शिक्षा का स्तर अगर बिहार में बढ़ता है तो इस तरह के कानून लाए जाने की संभावना नहीं है। इस बात को लेकर अब दूसरे राज्यों से भी आवाज़ उठने लगे हैं। आपको बता दें कि महाराष्ट्र की सरकार में संजय राउत ने सीधे तौर पर नीतीश कुमार पर निशाना साधा और कहा कि अगर नीतीश कुमार इस कानून के बारे में, इस कानून का संशोधन और इस कानून को बिहार में लागू नहीं करते हैं तो बीजेपी को समर्थन वापस ले लेना चाहिए, जिस पर नीतीश कुमार काफ़ी नाराज हुए और उनके बारे में कुछ बयान भी दे दिया। आपको बता दें, नीतीश कुमार के साथ एनडीए गठबंधन दल के कई नेता इस बारे में बोल चुके हैं, चाहे वो पंचायती राज मंत्री हो, चाहे उनके पार्टी के उपेंद्र कुशवाहा हो या अन्य लोग हों, आरसीपी सिंह हो, अन्य लोग, सभी लोगों ने इस मामले को लेकर सीधे तौर पे इस कानून को बिहार में लागू किए जाने की बात कह दी है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार इस पर अड़े हुए हैं और वो इस मामले में आगे बातचीत करना नहीं चाहते हैं। उन्होंने सीधे तौर पे कहा था कि हमने एक बार इस बारे में बातचीत कर ली, उसके बाद इस पर कोई सवाल ही नहीं उठता है कि आगे बातचीत हो। आपको बता दें कि बिहार से सांसद हैं अजय निषाद, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून अब बिहार में लागू होगा। कहीं ना कहीं वो केंद्र में जिस प्रकार की राजनीति करते हैं वो अब बिहार में भी इस तरह की राजनीति करना चाहते हैं। और नीतीश कुमार के उन सभी वायदों का, नीतीश कुमार जिस बात का जिक्र कर रहे हैं जनसंख्या नियंत्रण कानून का, अब केंद्र में जितने भी सांसद हैं सभी ने एक सुर में इसका सपोर्ट कर दिया है। अब इस स्थिति में बिहार के कई सांसदों ने सपोर्ट कर दिया है। अजय निषाद ने भी इस मामले को लेकर सपोर्ट कर दिया है। उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि बिहार में जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू होगा, इसके लिए बिहार में जो कुछ हो जाए, यानी सीधे तौर पे अगर यूं कहें तो वो बिहार में जनसंख्या नियंत्रण कानून के पक्ष में है। और अगर बात रही नीतीश कुमार की, तो नीतीश कुमार को मनाया जाएगा, उसके लिए बताया जाएगा कि किस प्रकार से इसके बेनिफिट्स हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या नीतीश कुमार भाजपा के दबाव में आकर यह जनसंख्या नियंत्रण कानून को बिहार में लागू करते हैं या अपने पुराने एजेंडों की तरह कई उनके एजेंडे हैं जिस पर वह विपक्ष के रोल में अदा आते हैं, भाजपा के विरोध में खड़े हो जाते हैं। क्या इस कानून को लेकर भी वो लगातार विरोध में ही खड़े रहेंगे? खैर, ये देखने वाली बात होगी। जो कुछ भी इसमें नया अपडेट आएगा हम आपको देंगे। बने रहिए भारत।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।